आज हम बात करेंगे आर यश्ट एडल्ट कैसे देखें उससे पहले आपने इस चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया है तो आप सभी सब्सक्राइब करें सब इसक्राइब करने के लिए नीचे हैं आप देखें great color में subscribe बटन दिखाई दे रहा है उसके जैसे click करेंगे गरे ब्रेक्न बदल जाएगा उसके पास bell का option दिखाखे देगा जैसे bell पे आप click करोगे तो इसमें सबसे first option अाता all उसके click करोगे उसके बास जो भी हमारी videos है वो आपके पास automatic पहुंच जाएगी जिससे आपको आसानी रहे हैं इसके बाद हम बात करते हैं आरिशेट रिजल्ट है अभी जो 8 सितंबर 2019 को आरिशेट एक्जाम हुआ था इसको देखने के लिए सबसे पहले इन्टेन ब्राज़र ओपन करें जैसे गूगल क्रों यह यह यूअच सी ब्राज़र है उसे ओपन करें और ब्राज़र में जहां उपर एडर्स वार हैं उसमें लिखें rkcl.vmou.ac.in इसको जैसे टाइप पर के अपना एंटर करेंगे तो एक साइट खुलेगी इसके बाद पिंग कलर का पेज ओपन होगा जिसमें लेब साइट में लिखा होगा Select District Select District में किस District से हैं अपन जाचे अजमेज, जयपूर, जोदपूर जो भी है, वो District Select करें यदि आप District Select नहीं करोगे तो भी रेजल्ट देख सकते हैं यह इतना इंपोर्टे नहीं है, उसके निचे आरा Select Searching Option इसमें यदि आपके पास रोल नंबर है, तो Search by रोल नंबर पे टिक करें, यदि आपके पास रोल नंबर नहीं है तो आपका नाव के लिए Search by Name and Date of Birth पे क्लिक करें और अपना नाव उसमें पूरा टाइप कर दें जैसे हैं आप रोल नंबर से यदि रेजल्ट देखते हैं तो आप रोल नंबर टाइप परके रेजल्ट देख सकते हैं यदि आप रोल नंबर से रेजल्ट देखना चाहते हैं तो Search by रोल नंबर पे टिक करें जैसे टिक करेंगे तो नीचे दिखाएगा आपको Enter रोल नंबर आप अपने जो रोल नंबर हैं वो टाइप कर दें उसमें और View Result पे जाके क्लिक करें जैसे हम View Result पे क्लिक करेंगे तो उसमें अपना Result शो हो जाएगा जिसमें आपको Learn Record भी आएंगे इसके लबावा आपका नाम पिताजी का नाम या Husband नेम जो भी है और आप थोरी मार्क्स और इंटरनल मार्क्स सभी उसमें दिखाएगा और उसमें निचे आएगा Final Result उसमें आपको दिखाएगा खेल हो या पास यदि आपके पास रोल नॉम्बर नहीं है तो आप Search by name and data work से भी सर्च कर सकते हैं यदि आप अब बाद data work भी नहीं है तो कोई दिखकर नहीं है आप enter student name पर जाएं और अपना नाम पुरा लिख दें लिखने बाद view button option आ रहा है उस पे click करें जैसे आप उस पे click करेंगे तो आपके नाम से समधित list मिलेगी आपको जिसमें आपके नाम पिताजी के नाम वो दिखाए देंगे जिसमें actual जो आपका मेच कर रहा हूँ नाम पिताजी के नाम उसको select करें और view result पे click कर दें उसके बाद में आपको result दिखाई देगा इस परकार आप अपना result देख सकते हैं और अभी result आये नहीं है जश्टे जल्दी ही result आने वाला है और आप result के लिए इस चैनल सबस्क्राइब पर करके जैसे result आएगा तो आपके पास message आजाएगा धन्यवाद